हेलो फ्रेंड, आपके सामने एक और न्यू क्वेश्चन आ गया है और इतने क्वेश्चंस मैं करा दूँगा ना कि अगर इसकी प्रैक्टिस अगर करते हैं ना तो एपी से रिलेटेड सारे क्वेश्चंस आपको आसान लगने लग जाएँगे। बहुत ही बेहतरीन तरीके से ये लेकर आया हूँ और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है सभी, ठीक है। एक एक मार्क्स के लिए सब इंपॉर्टेंट। देखिए ये क्वेश्चंस दिया हुआ है, A eighteen minus A fourteen equal to thirty two दिया, डी की वैल्यू पता करना है, डी मतलब कॉमन डिफरेंस। तो देखिए लिख लेते पहले तो A eighteen minus A fourteen equal to दिया है थर्टी टू। अब देखिए ए एटीन को मैं क्या लिखता हूं, ए प्लस सेवनटीन डी, ठीक है। एन की वैल्यू एटीन रखोगे तो एन माइनस वन होता है ना, तो एन एटीन माइनस वन करोगे सेवनटीन आ जाएगा, डी मल्टीपल में रहता है। और यहाँ पर इसकी वैल्यू क्या आ रही है, A minus thirteen D, fourteen है तो इक्वल टू, ये अभी ब्रैकेट में क्यों लगा है, क्योंकि इसके आगे माइनस है, देखिए इसके आगे माइनस है, इसलिए ये गलतियां बहुत सारे बच्चे करते हैं, इसलिए ध्यान रखें, नहीं तो एक तो माइनस लगा देंगे दूसरा वाला माइनस ही रह जाएगा, ये ध्यान रखें। देखिए इससे ये करेंगे, देखिए ये प्लस होता है, थोड़ी थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, ए प्लस थर्टीन डी होता है। अब देखिए ये माइनस इन दोनों के आगे है तो दोनों माइनस हो जाएंगे, माइनस ए हो गया, माइनस थर्टीन डी हो गया। अब देखिए ए प्लस में था, ए माइनस में कैंसिल, सेवनटीन डी प्लस में ये थर्टीन डी माइनस है, तो सेवनटीन डी में से थर्टीन डी गया, कितना आ जाएगा, फोर डी आ गया, और यहाँ पे है थर्टी टू। अब ये डी के साथ फोर मल्टीपल है तो इधर आ जाएगा, डिवाइड में आ जाएगा, तो डी की वैल्यू फोर से डिवाइड होगा, फोर्टी थर्टी टू डिवाइड करेगा फोर से, तो कितना आ जाएगा, फोर एट जा होता है, तो एट आंसर आ गया। तो यहाँ पर ऑप्शन आपका हो जा रहा है ए, ठीक है, A is the right answer. इसी तरीके के क्वेश्चंस को देखने के लिए हमारे चैनल को फॉलो करें। तो धन्यवाद।